हेलो स्टुडेंट्स आपपा ना टायर वाला चप्टर स्कार्ट किता सेगा टायर एंड वील्स ओधे विच अपपा जड़ा अगला टॉपिक डिसकस करना है और टॉपिक है जी हाउ टू इंक्रीज लाइफ ओफ टायर वही असी किसे भी वहिकल दे टायर दी लाइफ लो किता इंक्रीज करते हैं ठीके फोककस असी जड़ा टायर करांगे ओड ट्रैक्टर दा टायर होएगा बट ओधे कंटैस्ट दे विच असी नाल टुडि लाइफ नू इंक्रीज किता गिता जा सकता है ठीके और इस सब तो पहला जड़ा पॉइंट आंदा जी ओए जी ओवर्लोडिंग ओवर्लोडिंग जो की कहनते ने वहिकल शुड़ बी लोड़िड टू दी अक्स्टेंट ओफ इट्स कपैसिटी फिक्स्ट पाइदी मेनुफेक्च्छरर के जदो भी किसे भी वहिकल नूँ लोड करना न तियो नू कि किना लोड पासका दिया असी ओर इते मैक्सिमम उनना ही लोड पाना है उस तो बाद लोड नी माना इन केस इटीज ओवर्लोडिड ओवर एंड अबव फास्ट वेरिंग ओफ अदर पार्ट्स दी टायर विल रन होट दी साइड प्लाइस ओफ दी टायर विल गैट लूज़ एंड कम सून कम आउट एज विल मेक टायर यूज़ लेस की कर दे हो जिए अपा टायर नूँ ओवर्लोड कर दवांगे जड़े पार्स ने टायर दे या होवर जड़े पार्स ने चाहे हो इंजन दे पार्स हों चाहे हो बोडी दे पार्स हों चाहे हो चैसी दे पार्स हों करन के fast varying start हो जागी कसना जलदी start कर देनगे टायर जड़ा है ओच्छ साइपलाई इसने टायर दिया ओवी जलदी lose or नेल थे बार आणिया start कर देनगी या та ते टायर नूँ किंपन या Україर नूँ useless कर देनगी या इस करके ऐसाच वहीकल शुड ओल्वेस भी correctly loaded इस करके वहीकल नूँ जदो भी लोड करना है आसी क्रेक्टली लोड करना है सही दरा लोड करना है wrongly लोड नहीं करना करना याद रखना है वही जदो भी अपा वहीकल नूँ लोड करना है जड़ी हो धी capacity यह औरे तो ज़्यादा असी उन्हों लोड नहीं करना जड़ी कोफेस्ट्री उन्हें मैनुफेक्चरर ने फिक्स कीती है उधे हिसाब नापा लोड करांगे जड़े टायर ने या जड़े होर पाड ने उनने जदी कसना शुरू कर देना है टायरा दिया साइड बलाइस में बाह लेक्टरी आंड़ असे घ्रेक्टरी लोड नंबर टू ॡ्Bennekar ॡोडिग रॉवर नौडिग जड़ी ऋ लोडिग या पहला सिगा ओडु नितले खी्लोड 15来 ऋवर लोडिंग भाड फर्लोड भी पर्लोड होलोड यंदिंग सब्रस्ड्रू कुण भी टेकन टू प्लेस दी लोड इन दी सेंटर आफ दी बॉड़ी केंदे जोदो भी अपन कोई वड़ी चीज चाहे हो ट्रेक्टर हे चाहे हो ट्राली हे चाहे कोई हूर वड़ा है एच्च भी ये हैवी मोटर वहीकल हे उद्धारी चीज अपज दो लोड पानने आना ते इस का दा ख्यार रखिया जानता है वी अपन जड़ा ज़्यादा लोड एना और बॉड़ी दे सेंटर च पाना है एन्वी अपन टेरा ते जारा लोड पा दिये एद्धा नहीं करता है बॉड़ी दे सेंटर ते असी ज़्यादा लोड पान दी कोशिश करनी है ज़्यादा और दी प्र पांगे, जी इपने टायर नो, पर्म squeeze अभी खराप कर दमागे, इस करके कदी भी यह सी इस स्य इस तरह नहीं करना, और पांगे, यहसी इपनी टायर नो करते हैं, जी जी अड़ कर दो एगे जी आधे फारी जी फारी एक त्रेर कर दे कर दो, पर्म यर्व्ल कर द पा दिया जा पिश्री साइट Tucson Fach efficacia लोड़ पाना सेंटर चटी जा banda 1995 ap oddly more inflating tires कियो फ्यूंद है over means ज़्जादा inflate means जड़ा सी अंदर एर दा प्रेशर किल गर दें आ उनों किने आ इंफिलेशिन किक सब्सक्राइबर की करते ने ओफर इन फूरटी ठायर शगे शरा कोफ करींग एक्स्टरा लोड पुटे लिटल एक्स्टरा प्रैशर इन डी टायर सनी आछा एक कुछ ड्राइवर कि ने यहांग जाधा लोड हानלי कारण की निदे मतलब जहों कि ओलोड कि зах手 लोड चकना है ठीक है योदा वेट जादा है उगी करतेने टायरा देवेच एर पैस्टर उजादा करतेने उन्हानू एए लगदा है यूजि एप्बेश्ट उमिंग्रीस करते बहँगे ते टरेक्टर दी जरी कपैसिटी है अपने ट्राक के दी जरी वही कर दी कपैसिटी है पार चक कर दी ओ वाज जाएगी दिस इस टोटली रोंग प्रिजम्शन ए बिलकुल एक गलत जड़ी तारना है एद्दा नहीं हुंदा एज दी ओवर इंफिलेटी टायर्स नीदर गेट एक्स्ट्रा कपैस्टी तो बियर दी लोड नोर आर मेड बिलकुल गलते भी अपा ज़्यादा हवा पारके टायरा अंदे बेच्चर पोदी जड़ी लोड बेरिंग कपैस्टी है उन्नों नहीं पदा सकते ना यसी उन्नों स्ट्रॉंग कार सकते टायर नो ज़ी एर पर अंदे ना टायर स्ट्रॉंग हो उनला पैल फेरते लोड नी टायर पर बड़ डेवूँ आंदी फेरते एर ही पर ही ज़ीए बस कली कली एर पर के लोड जिना मर्जी चाही ज़ीए एदना नहीं होंदा ओंदी कंटेरी चैन्दे एरे तो उल्ट की होंदा है the karts fitted, the karts fitted in the tire become loose which eventually make it useless केंदे, अरे तो उल्ट काम होंदा है असी अपने वलो वदिया करनी कोशिश कर देया बट हो अरे तो उल्ट जानदा है उल्ट कितना जानदा है जिनिया वेच karts ने तारा ने टारा ने वेच ठीके, उन्ना ने की ओ, इन्ना ने stretch हो इन्ना है ठीके, stretch हो के जिदो आपए air करनी है फिर उन्ना ने loose हो इन्ना है जिदो ओ, karts loose हो यन्ना कवर उन्ना दे loose हो उन्ना नाल जड़ा सब्ड़ा टायर है वो हमेशाली useless हो ज़नता है over and above this due to high pressure in tires, it does not absorb road shocks ते अरे तो लावा कि उन्ना है जिदो प्रेशर हाई कारती है ने टायरा देवेच तो जड़े टायर ने हो road shock अब्सोंब करना भी बांद कारती है तो उसी देखे होएगा जिदो अपा अपनी bike देवेच एक्टिवा देवेच, cycle देवेच एकदम एर प्रेशर प्रवा ने या ते जिदो एसी एर प्रेशर प्रवा आगे निकल दे या सानु एद्धा लगता है भी साटे जड़े shock absorber ने हो काम भी नहीं कर देवे यह मतलब छोटे छोटे चटके भी तो अनु फील लों देने ओ क्यों कि टायर देवेच अवर इनफलेशन करती खीकि ओवर इनफलेशन करन देनाल की हो या टायर देवेच फ्लेक्सिबिल्टी कट भी ओ फ्लेक्सिबिल्टी कट देनाल तो अनु जड़े छोटे छोटे शोटे शोक्स ही है ओवी लगन लपे ओने अब्जॉब करने बंद करते As these are transmitted to the chassis ते ओज़रे छोटे-छोटे shocks ने ओज़रे छोटे छोटे शोक्स ने ओज़रे चैसी तक transmit हो लपने ने ज़रे चैसी तक transmit होंगे फिर bodies भी आँगे जब bodies आँगे फिर passengers भी आँगे इस करके ज़दो भी अपा inflation करनी है कदी भी over inflation नहीं करनी Tread contact area of over inflated tire is much less as compared to the properly inflated tire कहने ज़रे ट्रेड कॉंटेक्ट एरिया है ज़दो असी air pressure ज़्यादा increase कर देने है ओधो जड़ा tire दा ट्रेड दे जड़ा टायर दा जड़ा contact ते ग्राउंड दे नाल ओ काट ज़नादा है टायर दा ग्राउंड दे नाल जड़ा contact यो काट ज़नादा है क्योंकि टायर उपर चके जड़ा ज़नादा है इस करके आप अजे प्रोपर दी इंफिलेट करांगे फिर जड़ा tire contact area ओभी ब्रबर रहेगा जे यसी ज़्यादा air pressure अंतर फिल करता फिर जड़ा tire उन्हें पूरी तरह नाल ग्राउंड दे नाल ग्रिप नहीं करना इस विल रिजल्ट इन फास्टर वियरिंग ओफ ट्रेट्स ओफ दी टायर्स में लिए अर्दी center ऐले नाल की होएगा फिर जड़े tire दे ट्रेट ने center जो जड़ा part दराउंड नो को टेक्ट करदा विया है ओँ चीज ज़े यह जल्दी कसनी start करते इस करके ज़दों भी अपा टायर दे विच एर प्रेशन नों फिल करना है अधि भी उन्हों over inflate नहीं करना over inflate करांगे ते सान उन्हों उक्सान होएगा हमेशा उन्हों प्रोप पर दे इंफ्लेट करना दी कोशिश करनी अगों आगया जी under inflation जैसी over inflation पढ़िया है उन्हों असी under inflation पढ़ देयां अंडर मतलब काट इंफ्लेशन मतलब air pressure जिनना air pressure manufacturer ने recommend कीता है जी असी ओरे तो काट air pressure रख देयां ते उन्हों असी under inflation करने है sometimes the drivers do not pay attention to properly inflate the tires and run with it less air कि ने कई वाइ driver की करते ने टायरा दे वे चीड़ा air pressure होते ती आनी दिनने ती उन्हों का टेर दे नालीच रही जांदे ने का टेर प्रेशन दे नालीच रही जांदे ने under such circumstances thread in the center is slightly lifted up एंदा दे circumstances की उन्हों दे है वी जड़े center चे ट्रेड ने न वो उपर नू लिफ्ट गार जन दे ने जिदो over inflation सीगी ओदो center वाले ट्रेड ने ground दे नल कुंटेक्ट बनाया सीगा जिदो under inflation होगी ओदों की वाया टायर दे जिड़े center वाले कुंटेक्ट ने center वाले ट्रेड ने वो center तो उपर चके के under such circumstances thread in the center is slightly lifted up while both shoulders get bulged out ते जिड़े दुनों shoulders ने दुनों sides ने tire दिया वो बार नू निकलान दिया जिदों tire पूरी तरह inflate नहीं होएगा under inflation होएगा ओदों dreads ने center तो उपर चके जाना है ठीक है जिड़े side वाले shoulders ने उनना ने बार नू निकल जाना है this bulging out of the shoulder makes the cord loose inside the tire and the tire runs hot resulting in premature failure जिड़े जड़ों एदा टायर दे shoulder जड़े ने ओ बार आ यंदे ना उधे नाल की होंदा है भी tire जड़े कोड ने ओ लूस हो यंदे ने अंदर जड़े का वायर्स ने ओ लूस हो यंदी है ते tire जड़ा है ना ओ गरम हो यंदा है ठीक है tire गरमों के चलन लापेंदा है जिरों tire गरमों के चलन लापेगा तो और इस की होएगा फिर premature failure होएगा मतलब अपने time तो पहले ही जड़ा टायर है ओ फेल कर जाएगा जिरों टायर ने एक साथ चलना से गा ओ तो अटा छे मिन्ने साथ मिन्ने ची फेल कर गया मतलब जिनने time तो पहले ही फेल हो गया एन उसी कहने है premature failure मतलब टायर ने चलना है अपा उन्हों ना ही अपा overload करना है नाई गत्री करना load करना है नाई inflation जड़ी सा over होनी चाहिए दिये नाई inflation जड़ी ये under होनी चाहिए दिये next आगे है जी bleeding of tires bleeding of tires किये एद वाड ली एक नवी चीज है शायद उसी पहले नागदी पड़े होए bleeding of tires अशी किन्नों करने है you must have seen some drivers after coming from a long journey checking the tire pressure and setting it right by reducing the pressure this is a wrong practice कहते तुसी देख्यो हैगा जदो भी driver किते long journey ते जानते ने ना जदो टाई ते 100-400 km truck चल गया या tractor चल गया या trolley चल गी उस तो बात की करते ने जे किते brake मारते ने जा रुक दे ने इंदो पील लई रुक खाल लई उते की की करते ने air the pressure चैक करते ने रोग के ते ओ एएटा प्रेशर ना ओवरां ए जिनना होना चाहिएदा उस तो जालां आदा है ते फिरो की करते ने ड्राइवर थोड़ा एर प्रेशर काटे कारते ने वो जिनो थोड़ा air pressure काट कारतें देने वो जिना टायर दा pressure है वो नोर्मल रेगुलर लेवल ती आई दा पर टो कैंदेने ने रोम प्रेक्टिस है एद्धा नहीं करना चाहिए दा एगर्थ चीज है क्यों टायर शुड नेवर भी चेक्ट फॉर प्रेशर वेन इट इस हॉट चेक्ट प्रेशर असी उस टाइम कदी भी नी चेक करना जिदो टायर हॉट होएगा ठीके बालो गड़ी तुसी काफी ज़रा चला ली टाई थें सो किलोमेटर गड़ी चलाई एक दाम तुसी होदा प्रेशर चेक करना आप पे अधना नहीं करना जी अधना प्रेशर चेक करना है पहले उनु थंडे होन दावांगे टायर नो allow it to cool down and then check the pressure पहले उनु थंडे होन दावांगे फिर असी प्रेशर नु चेक करांगे as it has been observed that in case air is bleated from a hot tire and the vehicle runs run after it this lower pressure will make the tire run very hot and the temperature will go on rising as such air should never be bleated from a hot tire के दे है उब्सर्ब किता गया है जी यसी air जड़ी है और किसे गरम टायर दे विचो बार कट दी है ते उस तो बाद वहिकल नू चलाई है ते उदे नाल की होएगा जड़ा low pressure है न वो टायर नू गरम कर देगा टायर नू गरम कर देना आज टायर दा temperature जड़ा है वो वजना स्टार्ट होजेगा इस करके टायर नू असी कदे वी bleed नहीं करना bleed में अंद्रो air बार नहीं करनी कदो जड़ो टायर होट होएगा ठीके hot टायर दे वीचो कदी भी air नू असी बार bleed नहीं करना जे air दा pressure चेक करना है hot टायर दे वेचापा pressure चेक नहीं करना टायर नू ठंडा होनता मांगे फिर असी ओधा pressure चेक करागे इस गल्दा जड़ा ख्याल है रखना ज़रूरी है यह नू करने असी bleeding of tires next driving habits ड्राइविंग हैबिट्स ने न ओधे नाल भी जड़ा tire है ओधी life नू increase ने decrease किता जा सकता है इस मतलब उथो यह सी चेक कर सकते है जड़ी tire दी life है वदेगी या कटेगी ड्राइवर गड़ी चलानता किता है let us study these उन है किडे किडे ने किडे किडे ड्राइविंग हैबिट्स ने जिरियां टायर दी लाइफ नो कटा दियां या वदा दियांने नमबर वान ना दी टेकिंग शाप टंस आपना हमा लोग गड़ी चलाने में एक दम स्टेरिंग मोड दिये ठीके? कोई काट लेना है, एकदम काट मार दिए, जिदो एकदम काट मार देया, और इना टायर दी लाइफ ते, बड़ा फरक पहन दे ठीके? एकदम जिदो टायर नो अपनी पुजीशन चाहिज करनी भेंदी है, और इना टायर दे, जड़ा वीयर और टीयर ये, वाज़ जन्द है दूजा नमबर, किया लेस्ट ड्राइविंग? जदो वसी ड्राइविंग सही करा नहीं करते ठीके? ओदो भी, टायर दी लाइफ कट दी है, मेकिंग दी वील, रब अगेंस्ट पेडेस्टिर स्टोंस, और मेकिंग दी वील, राइड ओन इट कई बार कीए, छोटे-छोटे पत्थर खिल रहे हैं उन्देने, असी उन्दा पत्थरा तो बजरी वी गा रहा है, तो बड़ी तेज कंड़न दी कोशिश कर दिया, टायर नूँ एक वाज भी निकल दीये, बजरी दी, ठीके उस तो बाद अथो मिटी जी भी उड़ दीये, ओरे नाज नो डाउट तो ये अपने वलो स्टंट ते मार दया, बट ओरे नाज तो अड़ी टायर दी जड़ी लाइफ हे, वो कट गी, क्योंकि जड़ी नीचे पत्थर पहे पहें, ओदे अपा तेज स्पीट ते गड़ी नो चलान दीये, कोशिश कर देया, ते ओदे ते भी टायर दी लाइफ ते फ़रत पहेगा, यूजिंग ओफ हार्ष ब्रेक्स, हार्ष ब्रेक्स मतलब की ये, जदो भी ब्रेक अपलाई गरनी, एक दम खेच के ब्रेक दी कोशिश करनी, स्लिप मारन दी कोशिश करनी, जिरो तुसी स्लिप कर दे हो, टायर नो स्लिप मरवान दे हो, तुसी देखे ही होएगा, वे टायर किन्दा कसधा जान्दा और निशान किन्दा रोड़ते पहन दे जान्दे ने, एददा जे टायर तो ड़ा लगातार कसध कर देना है और ना कि युण यून्दा टायर जड़ा एक जगाते lifesabout कमदानी सिर्ण करने इस बना कर देन यूद ना तायर नू कसानद है और नाल भी टायर जड़ा है ओ किसद है रेगुलरली रिमूव फोरन मैटर फ्रोम ट्रेट्स ओफ टायर कहलते जड़े टायर दे ट्रेट्स ने उनना दे वेच ये कोई फोरन मैटर फास गया है और नू तुसी जड़े रोज रिमूव कर दे ओ ते ओधे नाल भी टायर दी लाइफ ते एफेक्ट पैंदा है क्योंकि कोई चीज तुसी मारोगे और रबड़ ये टायर दी जड़े तुसी पिन मार के रबड़ तो साइड तो पथर गड़ोगे और पिन जड़े तुसी रबड़ च मारोगे ओवी टायर दी लाइफ नो कटाएगी बार बार तुसी और ये पत्थर मार मार के कोई चीज कर दे रोगे अंदरो पत्थर वगारा कर दे रोगे तो और नाल भी टायर दी लाइफ ने कट रहा है एक्सेसिव यूस ऑफ ब्रेक्स जे तुसी ब्रेक का इस्ते बाद जादा करोगे ड्राइफ कर दे कर दे ते और नाल भी टायर दी लाइफ जड़ी है वो कटेगी इस करके ड्राइफिंग हैबिट जिडिया ने उनना दा भी ख्यार रखिया जावे जदो भी वहीकल लूँ चलाया जावे फिसे थार आगया जी मेंचिंग ऑफ टायर मेंचिंग ऑफ टायर की अ तुसी देख्यों आईगा कई अट्रक आदे बेच क्या हो बसादे वेच के डवल डायर यूज के यां दो दो तायर यूज किते जांगे में पिछे अगए नी वोस ली पिछे ठीक है उन्हां मारे यागाल की कि उन्हाने मैचिंग ओफ टायर्स की केंदे ने इन ट्रक्स एंड बसिस वेर ड्यूल वील्स आर फिटिड ओन दी रियर एक्सल दी हाइट ऑफ बोद दी टायर्स शुड भी सेम केंदे जिनना गडियां दे वेच्च डवल टायर यूज होंद पेन है उन्हा दे वेच जिडी टायर दी हाइट है वह सी सेम रख नहीं है सेम उनी चाहिए है इन केस इस नोट पॉसिबल दे दिफरेंस इन हाइट शुड नोट बी मोर दैं वान बाइट इट इंच फेलिंग विच दी बिगर डियामेटर टायर बिल कैरिंग दी एंटायर लोड ड्यू टू बिंग ओवर लोडड इट विन रन होट एंट फेल प्री मिचूर ली जा परमनेंटली की केंदे भी अपां हाइट सेम रखन दी कोशिश करनी है जी आसी हाइट सेम नहीं राख सकते ते एक टायर ते दूजे टायर दे वेच किना डिफरेंस होना चाहिए यानि कि एक सूतर दा एक सूतर तो वद डिफरेंस जिड़ा है ओ ना होए एक टायर ते दूजे टायर दी हाइट दे वेच जी यसी एदधा नहीं कर पाए जिड़ा वड़े डायामीटर वाला टायर है उनने सारा लोड अपने ते ललन है जो सारा लोड हो दे आ गया उनने ओवरलोड हो यहना है ओवरलोड होंदे कारण ओगरम हो जेगा चलता चलता ते जदो ओगरम हो गया ते फिर ओपर्मानेंटली हमेशा लहीं फेल कर जाएगा इस करके जदो भी असी ड्यूल टायर यूज़ करने ने कोशिश की करनी है उनना दी हाइट सेम रवे उस चीज वसी कहा है ता मैचिंग ओफ टायर्स एट्थ पॉइंट आगया मेकेनिकल फॉल्ट टायरा देवेच मेकेनिकल फॉल्ट केड़े केड़े ने लास्ट है ही पॉइंट है एट्थ ही पॉइंट लास्ट है एनी डिफेक्ट इन वहिकल especially in steering system accelerate the tire wear जेकर साथे steering system देवेच कोई problem आजवे न तो दिनाल भी tire wear जड़ा increase कार ज़नद है एक good mechanic can find out the fault in the system by checking tire wear pattern जड़ा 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 है excessive tire wear due to mechanical defect is due to the following कर तो अड़े वहिकल देवेच जयादा वीयर होंदा प्या है एक्सेसिव वीयर होंदा प्या है तो अधा कारण की की हो सकता है उनने जसे है नमबर वण जे तोड़ा टो इन या टो आउट ओ डिफेक्टीवे तो जे नालबी टाइर वीयर जड़ा है बद सकता है जादा टो या ज़्यादा टोगा उट है, ओगई कर सकता है टायर कऊ घरकाल में इधना केमबर ऑटी ऐंगल जले तेंगें इस आफ पूरी तरह सेट को प्रेस선 नेगा, तेंग जले सेट अनवात पर जला की मैं नालवें तो टायर कर सकते है। इस करके camber ते kaster दोन्हों एंगल जड़े ने सही तरह सेट होने चाहिए ने इस करके आपः wheel balancing कर देया आपना सोड़ी wheel linemen कर देया wheel linemen कर दा कारण एही उद्धा भी साथे जड़े टायर ने हो सही तरह कसं जाता ना कसं bent front axle जे तो अटा front axle bent होया है मुठे भाय औरे नाल भी तो अड़ा टायर वियर विए विए वदे का तो अड़ी चैसी बेंट ऋयी है औरे नाल भी टायर विए विए वदे का ग्रैबिंग ऑफ ब्रेक्स जे ब्रेक तो अड़ा grab कर दिया भी आने पत्तब ज्यादा लग दिया भी आने ठीके एक्दम तुसी break press कर दे उसे time break जड़ी है apply हो ज़ंदी है grab कर ज़ंदी है first ज़ंदी है उन्हें नालबी तोड़ा tire wear ज्यादा होएगा worn out और lose hub bearing जड़ी hub हे wheel hub बे wheel hub दे जड़े bearing ने जो खराब हो चुके ने या लूज ने ते ओधे नाल भी तो अड़ी गड़ी दा जाए टायर भी हरे ओधे इंक्रीज हो सकता है तो ऐसी अठ वेस परे ने जिनना दे नाल टायर दी लाइफ नो फरक पेंदा है एक वर दोन दुबारा दा सिना केड़े केड़े सिगे पहला सिगा ओवर्लोडिंग वेहिकल नो अपका कदे भी ओवर्लोड नहीं करना रोग लोडिंग ना मतलब की सिगा जदो भी वहिकल नो लोड करना है लोड किते किते पहरा चाहिए इस गाड़ा ख्या करा है कदे भी टायर नूँ ओवर इंफलेट कार के लिए चछाना वही जाधा पार लोड करना है ती टायर के हवा जाधा पार दिये अध्दा कदे नी करना अंडर इंफ्लेशन नहीं चाहिए दी अंडर इंफ्लेशन ना मतलब कीए तायर दे विच जिन्नी हवा मनुफेक्षरर में कहीए कोनी हवा जरूर पर नहीं है उस तो काट यह सी हवा पर आगे त्योंनों सी अंडर इंफ्लेशन कवाँए ब्लीडिंग ओफ टायर्स ब्लीडिंग ओफ टायर्स आ मतलब कीए टायर दे विच जो एयर बार कडनी उन्हों सी ब्लीडिंग करनी है कदी भी ब्लीडिंग जेड़ी है ऐसी होट टायर दे विच नहीं करनी ड्राइविंग हैबिट्स वाड यह जडिया ने जिवेंकि टोई टोवाउट केमबर कास्टर बेंट चैसी बेंट फ्रंट एकसल एधर यह चीज़ा भी जड़िया ने ओ टायर दी लाइफ नो डिक्रीज इंग्रीज कर दियाने वियर नो इंग्रीज कर दियाने इस करके एनना गलना दावी ख्यार जिड़ा है और रखना पाएगा ऐस गए तो अड़ा आज ज़ा टॉपिक तोटे चैसी पड़िया लाइफ आफ दी टायर थैंक यू